Hello students, welcome to this channel Nanak education point. My name is Heena takkar और आज हम class 12 का macroeconomics का चैप्टर नंबर 8 पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है income determination and multiplier. ये चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग और सिंपल है, इसको समरी की फॉर्म में पढ़ेंगे, जल्दी से जल्दी इसको खत्म करेंगे। हर एक टॉपिक कवर करने की कोशिश करूंगी मैं। बैक बेंचर्स के लिए वीडियो बहुत काम का है और अगर आपने किसी भी रीज़न की वजह से पढ़ाई नहीं करी है तो आप समरी देख सकते हैं और पूरे टॉपिक को कवर कर सकते हैं। लास्ट मिनट पे आपकी रिवीजन में भी बहुत काम आएगा, आपका प्री बोर्ड हो, मॉक टेस्ट हो या फिर कोई भी टेस्ट हो या फिर आपका बोर्ड ही क्यों ना हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं, हम लोग पहले income determination के बारे में पढ़ेंगे, फिर multiplier के बारे में पढ़ेंगे और फिर इसके फॉर्मुलेज वगैरह देखेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये जो हमारे को जो थ्योरी है वो किसने दी गई है। तो सबसे पहले तो according to the Keynesian theory, equilibrium condition is generally started in the terms of the aggregate demand and the aggregate supply. सबसे पहले ये समझते हैं ये जो थ्योरी है वो किसने दी है, केन्स ने दी है, जिसको कीनेसियन थ्योरी भी हम लोग कहते हैं। केन्स के अकॉर्डिंग उन्होंने बताया कि दो अप्रोच होती हैं हमें किसी भी इक्विलिब्रियम को पता लगाने के लिए। तो वो दो अप्रोचेस कौन सी है, एक तो एडी और एएस जहाँ पे बराबर हो जाते हैं उस पे हमारा इक्विलिब्रियम बनता है, और दूसरी जो अप्रोच है वो है सेविंग और इन्वेस्टमेंट अप्रोच, जिसमें सेविंग और इन्वेस्टमेंट जहाँ बराबर होते हैं वहाँ पे हमारा इक्विलिब्रियम लेवल देखा जाता है। तो हम लोग इस शेड्यूल को समझते हैं और हमें पूरा क्लियर हो जाएगा कि कौन सी ऐसा सिचुएशन होती है जहाँ पे डिमांड जितनी होती है और सप्लाई भी उतनी ही होती है। तो हम देख सकते हैं ये हमारा शेड्यूल है जिसके अंदर एम्प्लॉयमेंट दी गई है 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60। इनकम को वाई से डिनोट करते हैं 0, 100, फिर 200, फिर 300, 400, 500, 600। आप देख रहे हैं बिल्कुल जो है इनका 100 100 से ही ये बढ़ता जा रहा है। कंजम्पशन है हमारा 40, 120, 200, 280, 360, 440, 520, ठीक है। तो ये हमारी सेविंग्स है, ये हमारी इन्वेस्टमेंट है। इन्वेस्टमेंट हमारी जो है कांस्टेंट है और सेविंग आप देख सकते हैं, आपको ये चीज़ तो पता ही होगी पहले नेगेटिव क्यों है, क्योंकि कंजम्पशन हम कर रहे थे जबकि इनकम हमारी कुछ भी नहीं थी, तो हमारी सेविंग तो नेगेटिव में जानी ही जानी है। उसके बाद ये जीरो गई, जीरो के बाद ये पॉजिटिव होती हुई चली गई, पहले नेगेटिव थी फिर जीरो फिर पॉजिटिव। ऐसे ही हमने इन्वेस्टमेंट देखा जिसमें वो कॉन्स्टेंट है, चेंज नहीं हो रही। एडी कैसे निकलता है, एडी का फॉर्मूला तो आप लोगों को पता ही है, क्या मान के चलेंगे, सी प्लस आई, यानी कि कंजम्पशन प्लस इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हमारा क्या निकल जाएगा, एडी निकल जाएगा। आप देख सकते हैं 40 प्लस 40 80, 120 प्लस 40 160। इसी तरीके से सब कैलकुलेट करता रहना है हम लोगों को। और 40 एम्प्लॉयमेंट पे एक ऐसा लेवल आ जाएगा जहां पे हम लोगों की एडी और एएस दोनों ही बराबर हो जाएंगे। आप देख सकते हैं एएस कैसे निकला, सी प्लस एस करके निकला है। सी प्लस एस मतलब यानी कंजम्पशन प्लस सेविंग्स। 40 जो है यहाँ पे है, हम लोगों को क्या करना था, ऐड करना था, तो 40 प्लस माइनस हो जाएगा यहाँ पे 40, तो ये तो जीरो हो गया, ठीक है। फिर 120 प्लस माइनस 20 कितना हो गया, 100 हो गया, ठीक है। इस तरीके से आप लोगों को सॉल्व करते करते ये निकाल लेना है। और एक ऐसा लेवल आया है फोर्टी एम्प्लॉयमेंट पे कि जहाँ पे दोनों ही बराबर हो गए हैं, ठीक है ना। और जो उससे ऊपर का लेवल होता है, आप देख पा रहे हो ऊपर का लेवल यही है कि डिमांड हमारी ज़्यादा है और सप्लाई उतनी हो नहीं रही है, तो इसीलिए एडी की तरफ मैंने जो है एरो करा है, ठीक है। तो एडी जो है वो ज़्यादा है, यानी कि एग्रीगेट डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई कम है। फिर एक लेवल ऐसा आया जहाँ दोनों बराबर हो गए, अब सप्लाई ज़्यादा है और डिमांड कम है, मतलब सप्लाई ज़्यादा हो रही है लेकिन इतनी डिमांड हो नहीं रही। तो आप देख ही सकते हैं इसमें ये तीन जो है सिचुएशंस बनती हैं, ठीक है। ये तो हम समझ गए हैं एडी और एएस अप्रोच, लेकिन अगर अब हमें समझना है कि सेविंग और इन्वेस्टमेंट अप्रोच कहाँ पे है, तो मैंने एक ही शेड्यूल बनाया, आप लोग अलग-अलग भी बना सकते हैं, बट मैंने एक ही बना दिया, एक ही मैं दोनों को समझा रही हूँ। सेविंग और इन्वेस्टमेंट में भी क्या होता है, यहाँ पे एस और आई दोनों बराबर होते हैं, तो वो भी कौन सा लेवल है जहाँ पे आपकी सेविंग और इन्वेस्टमेंट दोनों बराबर है, तो वो भी फोर्टी एम्प्लॉयमेंट पे ही दोनों के दोनों बराबर है। आप देख पा रहे होंगे ये वाला लेवल जो है फोर्टी वाला, जहाँ दोनों ही बराबर है, तो आप समझ ही गए हो। और इसके पहले वाली सिचुएशन आप लोगों को पता ही होगी कि क्या होगा, यानी कि अगर मैं इसको अलग शेड्यूल बनाती तो क्या होता, मेरी सेविंग जो थी, सेविंग जो है वो कम होती और इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होती। और नीचे के केसेस में आप लोग देख ही रहे हैं कि आप खुद ही देख रहे हैं यहाँ पे कि इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है और सेविंग कम है, और यहाँ पे दोनों बराबर है। और नीचे वाले केस में क्या होगा, मेरी सेविंग जो है, मैं नीचे लिख रही हूँ, सेविंग जो है ज़्यादा है और इन्वेस्टमेंट कम है, ठीक है। तो आप देख ही रहे हैं। तो इसी तरीके से मैंने इसी के अंदर जो है आप लोगों को समझा दिया। और इसका अगर हम कर्व देखें तो मैंने जो है एडी और एएस का कर्व यहाँ बनाया और सेविंग और इन्वेस्टमेंट का यहाँ बनाया। तो पहले हम लोग एडी और एएस वाला समझ लेते हैं। ये हमारा एक्स एक्सेस पे एम्प्लॉयमेंट पे है, आउटपुट है, इनकम है, और वाई एक्सेस पे जो है मैंने यहाँ पर एडी लिया है, यानी एग्रीगेट जो है, जो डिमांड है वो मैंने लिया है, ठीक है। आप लोगों को पता ही है एग्रीगेट डिमांड को सी प्लस आई से ही हम लोग डिनोट करते हैं। तो आप देख रहे होंगे ये हमारा एडी का कर्व है, ये हमारा एएस का कर्व है। एएस का कर्व आप लोगों को पहले से ही पता है 45 डिग्री होता है, पहले पिछले वाले चैप्टर में बहुत अच्छे से मैंने समझाया था आप लोगों को। तो बेसिकली एएस और एएस कहाँ, मतलब एडी और एएस कहाँ बराबर होते हैं, जहाँ पर दोनों मीट करते हैं, ये जो पॉइंट है ना इसी को ही इक्विलिब्रियम पॉइंट हम लोग बोलेंगे, ठीक है। I hope आपको समझ आ गया होगा कि मैं आपको क्या समझाना चाह रही हूँ। और यहाँ पे इस ये मैंने बनाया सेविंग और इन्वेस्टमेंट का। ये देखो ये हमारा सेविंग का कर्व है जो कि नेगेटिव से शुरू हो रहा है क्योंकि हमारी सेविंग नेगेटिव होती है, और इन्वेस्टमेंट जो है वो पैरेलल टू एक्स एक्सिस है क्योंकि वो हमारी कांस्टेंट थी, इसीलिए वो पैरेलल टू एक्स एक्सिस होता है, ठीक है। तो जहाँ पे दोनों मीट कर रहे हैं उसी को हम क्या बोलेंगे, इक्विलिब्रियम पॉइंट, मतलब जहाँ पे हमारी सप्लाई सॉरी सेविंग और इन्वेस्टमेंट बराबर होंगी। फुल एम्प्लॉयमेंट क्या होता है? फुल एम्प्लॉयमेंट का मतलब होता है refers to the situation when AD is equal to AS at the level where the resources are fully employed. कहने का मतलब ये है कि जहाँ पे हमारी डिमांड और सप्लाई बराबर हो और वहाँ पे हमारे रिसोर्सेज भी फुल्ली एम्प्लॉयड हो रहे हो, मतलब जितनी डिमांड है उतनी ही सप्लाई है, यानी कि जितने लोग काम करना चाह रहे हैं सबको काम मिल रहा है, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, फुल्ली फुल एम्प्लॉयमेंट बोलते हैं, जिसका कर्व मैंने यहाँ बनाया है, एक्स एक्सेस पे आप देख पा रहे हैं और ये वाई एक्सेस पे मैंने एडी लिया है।
और ये हमारी एएस का कर्व है, ये हमारा एडी का कर्व है, जहाँ पे दोनों मिल रहे हैं, मतलब ये वाली सिचुएशन हमारी कौन सी है, फुल एम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन है। नेक्स्ट हम लोग समझते हैं अंडर एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम होता क्या है। तो देखो अंडर एम्प्लॉयमेंट का मतलब है कि when AD is equal to AS at the level where the resources are not fully employed. यहाँ पे हमारे रिसोर्सेज जो है फुल्ली एम्प्लॉयड नहीं है। कहने का मतलब ये है कि डिमांड जो है वो कम है। क्या इसको आप कर्व से समझे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। ये हमारा एक्स एक्सिस है, ठीक है, ये हमारा वाई एक्सिस है जहाँ पे मैंने एडी लिया है। ये हमारा नॉर्मल कर्व है, मतलब ये हमारा एएस का कर्व है, ये हमारा एडी का कर्व है। नॉर्मल जैसे बना रही थी मैं, मैंने वैसे ही बनाया है। इक्विलिब्रियम लेवल ये वाला है, बट यहाँ पे अंडर एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम की सिचुएशन है, यानी कहने का मतलब ये है कि डिमांड जो है ना कम हो रही है। तो डिमांड कम हो रही है तो एडी का कर्व नीचे नीचे से बनेगा, क्योंकि डिमांड कम हो रही है। तो एडी वन का मैंने नाम दिया ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो, क्योंकि ये एक्चुअल कर्व है हमारा, ठीक है। तो डिमांड हमारी कम हो रही है, जब डिमांड हमारी कम हो रही हो और हमारे रिसोर्सेज में फुल्ली एम्प्लॉयड ना हो, तो उसी सिचुएशन को हम लोग क्या बोलते हैं, अंडर एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम सिचुएशन बोली जाती है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं over full employment equilibrium situation क्या होती है। इसमें क्या होता है, refers to a situation when AD is equal to AS beyond the employment level, यानी कि जितने लोगों को काम चाहिए था लोगों को मिल भी रहा है, लोग काम भी कर रहे हैं, यानी कि जहाँ पे हमारा एडी और एएस मिल भी रहा है, बट हमारी जो डिमांड है वो बढ़ रही है, यानी कि डिमांड बढ़ रही है। तो आप सोच सकते हैं कि ऐसी सिचुएशन देखने को मिलती नहीं है, बट बताई गई है इसीलिए आपको बता दिया है मैंने, ठीक है। क्योंकि जो हमारा एडी का कर्व है आप देख रहे हैं, अब जितनी डिमांड है उतनी ही सप्लाई है, सब लोगों को काम मिल भी गया, उसके अलावा कौन सा काम बचा, कोई भी नहीं। तो ये जो कर्व है वो एडी वन ऊपर बनाया है मैंने, ऐसा होता नहीं है बेसिकली, बट स्टिल बता दिया मैंने आपको। Multiplier क्या होता है, Multiplier को हम कैसे डिनोट करते हैं, इसकी डिफाइन पहले समझेंगे, इसके फॉर्मूले समझेंगे। यहाँ से क्वेश्चन आने का बहुत ही ज्यादा चांस है, तो प्लीज इसे ध्यान से समझे। तो देखिए सबसे पहले तो होता क्या है कि Multiplier को हम कैसे डिनोट कर रहे हैं, refers to the ratio of change in income to a change in investment. कहने का मतलब ये हुआ कि delta Y upon delta I, ये हमारा Multiplier का फॉर्मूला है, के मतलब Multiplier ही है। तो सबसे पहले इसकी hindi में इसका मतलब जान लेते हैं कि इसका मतलब है क्या। देखो कहने का मतलब है कि अगर कोई गवर्नमेंट या कोई सा भी इन्वेस्टमेंट करता है, कोई पर्सन अगर इन्वेस्टमेंट करता है, तो उसकी जो इन्वेस्टमेंट है, जब वो इन्वेस्ट कर रहा है और उसकी जो इनकम है वो उससे कई गुना ज्यादा यानी कई टाइम्स बढ़ जाए, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, Multiplier बोलते हैं। नाम से भी क्लियर है, मल्टीप्लाई होना, यानी आपकी इन्वेस्टमेंट कई गुना बढ़ के मिल रही है तो वो आपको क्या है, Multiplier है, ठीक है। तो आई से मतलब है हमारा इन्वेस्टमेंट और वाई से मतलब है income. Fine. Multiplier is directly related with the MPC. तो यानी कि के का एक और फॉर्मूला होता है जो कि हम सॉल्व करना सीख रहे हैं। एक फॉर्मूला है कि वन अपॉन में वन माइनस एमपीसी, ये हमारा दूसरा फॉर्मूला है जो हमें लगाना है।
उसके बाद बात करते हैं कि एक फॉर्मूला और बनता है, वो कैसे बनेगा वो समझेंगे, ठीक है। तो देखो k is equal to, अभी हमने पढ़ा k is equal to one upon one minus M P C, ये हमारा एक फॉर्मूला है किसका, Multiplier का। तो k as it is लिखा, वन का वन एज it is लिखा, अपॉन भी मैंने सेम लिख दिया। उसके बाद वन माइनस एमपीसी, हम लोगों को पता है, पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि वन माइनस एमपीसी किसके बराबर होता है, एमपीएस के बराबर होता है। तो मैं क्यों नहीं यहाँ लिख सकती, यानी कि वन माइनस एमपीसी की जगह पे मैंने एमपीएस लिख दिया, तो यह भी मेरा एक फॉर्मूला बन गया जो कि फॉर्मूला नंबर थ्री है। तो एक फॉर्मूला ये था, एक फॉर्मूला ये था और एक फॉर्मूला ये था, फाइन। उसके बाद बात कर, तो ये हमने जो फॉर्मूला समझा है इसी को मैंने नीचे लिखा था कि Multiplier जो होता है is inversely related with the MPC, यानी कि इनवर्सली रिलेटेड होता है किससे, एमपीसी से। तो ये फॉर्मूला बस मैंने यहाँ लिख दिया था। अब हम समझेंगे कि मैक्सिमम वैल्यू और मिनिमम वैल्यू क्या होती है हमारे Multiplier की, ये हमें समझना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि इसके लिए मैंने आपको थोड़ा डिटेल में जाना पड़ेगा तो, तो ही आपको समझ आएगा। जैसे k is equal to one upon one minus MPC ये हमारा फॉर्मूला होता है, यहाँ भी मैंने यही लगाया है। तो मैं एमपीसी की जगह पे ना यहाँ पे वन पुट कर रही हूँ और यहाँ पे जीरो पुट करूंगी, फिर देखते हैं कि मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू पता चलेगी। सबसे पहले मैंने यहाँ पर क्या किया, k is equal to one upon one minus one, MPC की जगह पे वन रखना था, तो वन का वन, वन माइनस वन कितना हुआ, जीरो हुआ, तो वन अपॉन जीरो कितना होता है, इन्फिनिटी। तो ये हमारी क्या है, मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ रही है, इन्फिनिटी आ रही है। और अगर मैं एमपीसी की जगह पे जीरो रख दूं, ठीक है, यानी मिनिमम वैल्यू निकालूं मैं, तो k is equal to one, one upon one minus zero किया मैंने, तो वन अपॉन वन ही हो गया, क्योंकि वन माइनस जीरो करूंगी तो वन ही आएगा, is equal to one हो गया, तो k की वैल्यू वन आ रही है। तो आप देख रहे हैं कि मिनिमम वैल्यू जो है वो वन है और मैक्सिमम वैल्यू कितनी है हमारी इन्फिनिटी है, जो कि मैंने यहाँ पे लिखा भी था। Minimum value of the multiplier be one and the maximum value can be infinity. I hope आपको यहाँ पे क्लियर होगा। नेक्स्ट वर्किंग ऑफ Multiplier की Multiplier किस तरीके से वर्क करता है ये हमें समझना है, तो थोड़ा सा इसको डिटेल में समझना पड़ेगा तो ही आपको सारी चीजें समझ आएंगी कि Multiplier जो होता है वो काम कैसे करता है। One person expenditure is another person income. अगर किसी बंदे ने, कोई पर्सन है जिसने खर्चा किया है तो वो अगले पर्सन की इनकम होगी। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर किसी स्टूडेंट्स को पढ़ा रही हूँ, अगर स्टूडेंट मुझे पैसे दे रहे हैं तो स्टूडेंट का ये एक्सपेंडिचर है, बट मेरे लिए तो ये इनकम है, ठीक है। तो इस तरीके से सो मल्टीप्लाई, तो हम इसमें समझेंगे कि बेसिकली कि अगर कोई पर्सन अगर कुछ खर्चा करता है तो वो दूसरे पर्सन की इनकम होती है, ठीक है। तो किस तरीके से जो हमारा इनिशियल इंक्रीमेंट होता है इन्वेस्टमेंट के अंदर, उससे हमारे को कितना रिजल्ट मिलता है, मतलब एग्रीगेट इनकम कितनी बनती है। तो हम इसको समझने के लिए आपको ये राउंड समझने पड़ेंगे, मतलब एक टेबल समझना पड़ेगा। राउंड है फर्स्ट राउंड जिसमें डेल्टा आई है, डेल्टा आई है, ठीक है। डेल्टा आई का मतलब है कि इन्वेस्टमेंट में कितना इंक्रीज हो रहा है, डेल्टा वाई मतलब है हमारी इनकम में कितना इंक्रीज हो रहा है। और यहाँ पे आ रहा है हम लोगों का जो फॉर्मूला है वो ये है कि डेल्टा सी, ओके। तो डेल्टा सी निकालने के लिए यहाँ लिख रही हूं मैं, डेल्टा सी हम लोग यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे। तो डेल्टा सी निकालने का फॉर्मूला क्या है, delta Y, delta Y into MPC, okay. और डेल्टा एस निकालने का फॉर्मूला क्या है, delta Y minus delta C, fine. तो आपको अगर ये समझ नहीं आया तो इसको ध्यान से समझें आप लोग कि ये है क्या। जैसे अगर हम यहाँ पे पता लगाएंगे कि हमारा कंजम्पशन कितना इंक्रीज हुआ है, जिसको हम जो है डेल्टा सी से डिनोट कर रहे हैं, और यहाँ पे हम क्या पता लगाना चाहते हैं कि हमारी सेविंग कितनी इंक्रीज हुई है, सेविंग कितनी इंक्रीज हुई है, कंजम्पशन कितना इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो ये हम निकालेंगे। डेल्टा सी निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, डेल्टा वाई इंटू एमपीसी। और डेल्टा एस यानी सेविंग निकालने का फॉर्मूला क्या है, delta Y minus delta C, okay fine. उसके बाद हम लोग समझते हैं कि फर्स्ट राउंड के अंदर अगर किसी ने इन्वेस्टमेंट करी है सौ करोड़ की, ठीक है, मैं यहाँ पर लिख देती हूँ करोड़, ठीक है। अगर मैं जो आप लोगों को समझाना चाह रही हूँ हर चीज यहाँ पे क्या है, करोड़ में दी गई है, ठीक है ना, ओके फाइन। तो हमारा यहाँ पे बताया गया कि इन्वेस्टमेंट किसी ने सौ करोड़ की करी है, तो जो वो करी है वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी फॉर्म में जाएगा, ये पैसा आगे तक शिफ्ट होगा। तो डेल्टा वाई मतलब वो इनकम बन गई, ठीक है, जहां पैसा गया वो किसी की इनकम बन गई, ये चीज हमने अभी भी समझी, ठीक है। तो उसके बाद हमें ये देखना है कि हमारा कंजम्पशन में कितना इंक्रीज हुआ है। तो हम ये चाह रहे हैं, हम ये समझना चाह रहे हैं बेसिकली इसके अंदर इस टेबल को समझने के लिए कि एमपीसी जो है हम 90 परसेंट मान के चल रहे हैं। कहने का मतलब ये है कि 0.90 परसेंट हम मान के चलेंगे। क्यों मानेंगे? अगर किसी ने 100 करोड़ की इन्वेस्टमेंट करी है, ठीक है, अगर किसी की इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट जो है 100 करोड़ की है, जिसमें से हम ये मान के चलेंगे कि उन्होंने सिर्फ 90 करोड़ ही खर्च किए हैं, ठीक है, और 10 करोड़ जो है वो बचा लिए हैं, वो सेव कर लिए हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये टेबल चलने वाला है कि उन्होंने जो है 100 करोड़ में से 10 को सेव कर लिया और 90 करोड़ को खर्च कर दिया। तो ये कैसे निकाला मैंने, 100 इंटू जीरो पॉइंट नाइन किया, ठीक है। तो मेरा यहाँ क्या आ गया, 90 आ गया। फिर ये जो 90 आया वो दोबारा से जो यहाँ पे मेरा जो कंजम्पशन बढ़ा था वो यहाँ पे अब वही इनकम बन जाएगी, यानी कि जो मैंने यहाँ पे एक्सपेंडिचर किया है, मतलब जो कंजम्पशन हुआ है वो सेम यहाँ आ जाएगा, वही सेम 90 यहाँ आ गया। फिर 90 का वही 0.9 करेंगे तो 81 हमारा कंजम्पशन हो गया, जिसमें से हमारा 9 हमारे सेव हो गया। फिर से वही बात आ गई, 81 यहाँ आ गया। फिर इस तरीके से पूरा प्रोसेस चलता गया, जिसमें 81 आया, फिर 72.90 आया, फिर 65.61 आया, ठीक है। तो इस तरीके से चलता रहेगा। उसके बाद हमारे सेव कितने हो रहे हैं, 10, 9, 8.10, 7.29। तो इस तरीके से पूरा टेबल चलता रहेगा। ये टेबल अगर आप बनाएंगे तो आप बहुत ज़्यादा टाइम आपको लग जाएगा, पेपर में अगर आता भी है तो आप लोग इसको फॉर्मूले से निकाल दें, ठीक है। तो आप देख पा रहे होंगे कि राउंड को जब मैंने मतलब ये राउंड का जो मैं टोटल करूंगी, जिसमें हमारी इन्वेस्टमेंट को जब मैं टोटल कर रही हूँ तो हंड्रेड आ रहा है, ठीक है। और जो मेरी इनकम का जो मैंने जितनी मेरी इनकम में इंक्रीज हुआ है वो आ रहा है थाउजेंड, जिसमें से कंजम्पशन का मेरा जो टोटल आ रहा है, मतलब चेंज इन कंजम्पशन जो आ रहा है मेरा वो आ रहा है नाइन हंड्रेड, और सेविंग का जो आ रहा है मतलब कितनी इंक्रीज इन सेविंग है तो वो आ रहा है हंड्रेड, ठीक है। तो जितना मैंने यहाँ पे इन्वेस्ट किया था सौ करोड़, उतना ही मेरे यहाँ पे सेविंग दिखा रहा है। That means पूरा इक्वल आ रहा है, ठीक है। That means हम लोगों ने टेबल ठीक किया है। तो इस तरीके से है। बट अगर ये इतना बड़ा टेबल हम कौन बनाएंगे, इसके लिए आप एक फॉर्मूला यूज करें जो आपने के का Multiplier का पीछे फॉर्मूला समझा है। बस आपको ये पता होना चाहिए कि आपने यहाँ पर कितना परसेंट एक्सपेंडिचर किया, उसी हिसाब से आप यहाँ लिख देंगे। तो K is equal to one upon one minus MPC formula होता है, वन का वन, वन माइनस लिखा, एमपीसी कितना है नाइन्टी परसेंट एक्सपेंडिचर हुआ है, तो एमपीसी जीरो पॉइंट नाइन परसेंट हो जाएगा, मतलब जीरो पॉइंट नाइन जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो जीरो पॉइंट नाइन जीरो हो गया, तो के की वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो one as it is one minus zero point nine करेंगे तो जीरो पॉइंट वन जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो इसको पूरा सॉल्व करना तो मैं मान के चल रही हूँ आपको आता है, तो टेन टाइम्स आ गया, ठीक। I hope आप ये फॉर्मूला समझ गए होंगे। उसके बाद हम एक और फॉर्मूले से समझेंगे कि K is equal to delta Y upon delta I, ठीक है। तो यहाँ पे डेल्टा वाई हमारा थाउजेंड था, डेल्टा आई हमारा हंड्रेड है, दोनों को डिवाइड देंगे तो, तो भी हमारे को पता चल गया कि हमारा जो Multiplier है वो टेन टाइम्स है, ठीक है। तो दोनों फॉर्मूले से निकाल के मैंने आप लोगों को दिखा दिया। बस इसका कर्व देखते हैं, उसके बाद ये वीडियो समाप्त हो जाएगी। डायमेट्रिक प्रेजेंटेशन है हमारी Multiplier का। ये एक्स एक्सेस पे हमारी इनकम ली गई है और वाई एक्सेस पे हमारा एडी यानी कि सी प्लस आई है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये हमारा 45 डिग्री का एएस का कर्व है, यानी एग्रीगेट सप्लाई का है। ये हमारा एडी है जो कि हमारा अभी बढ़ के दिख रहा है क्योंकि हमारी डिमांड बढ़ रही है। C plus I plus delta I, क्योंकि डेल्टा आई की वजह से हमारा ये ऊपर बन रहा है, ठीक है। तो जो हमारा इक्विलिब्रियम लेवल है वो अब आगे बढ़ गया है, तो वो शिफ्ट हो गया, तो वो क्या है हमारा, यही क्या है डेल्टा आई है, जो कि मैंने यहाँ पे आपको डिनोट करके दिखाया है। I hope आपको ये जो वीडियो है वो अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही अपना प्यार देते रहें, ऐसे ही आप तक अच्छी अच्छी वीडियोस आती रहेंगी। अगर आप किसी और टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you so much.